वर्फेंस आज सुबह की जो शुरुबात है वो बहुत ही दुखात तरीके से हुई है अन्फोर्चुनेटली हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के वान व बिगेस्ट अन बेस्ट आक्टर्स विच देवर प्रेडूस्ट दिलप साब यानि के दिलप कुमार जी का आज अन हाट एंड प्रफाउंड ग्रीफ आई अनौस्ट दिलप साब फ्यू मिनट्स अगो यानि के आज सुबहरे दिलप साब का निदन हो चुका है वी आ फंग गॉर्ड एंड तो हिम वी रिटर्न हम उपर वाले के तरफ से आये हैं और उनी के पास वापस जाएंगे हॉस्पिल के तरफ से मैसेज आया है कि वेटरन आक्टर दिलप कुमार पासिज अवे अड़ एज ऑफ 98 डॉक्टर जलील पारकर जो उनका इलाज कर रहे थे पल्मनोलोजिस्ट ट्रीटिंग अक्टर इन पीडी हिंदुजा होस्पिटल उन्हें ने कहा है कि दिलप कुमार हैस पास्ट सब्सक्राइब कुमार को उनकी जीवन में 1991 में पद्म भूशन निशान इंतियाज 98 में पद्म विभूशन से सम्मानित किया गया था ही लीव बिहाइंड साइरा बानु जी फिल्म इंडुस्ट्री में जैसे कहा जाता है एक कुछ रिष्ट्रे की मियाद चंद महीने और चंद सालों की रही वही कुछ ऐसी जोडिया भी है जिन पर बॉलिवुड को नाज है ऐसी एक जोड़ी दिगज फिल्म अभीनेता दिल उनके साथ रहती है अंगे दिगबाल करती है अंदिलिप कुमार की जो हेल्थ थी उनका सबसे बड़ा कारण साहरा बानु थी उन्होंने उनको एंड तक समाला उनके एंड तक हैने के अंतिन सांस तक वो उनके साथ धटी रही and guys unfortunately the legend of film industry who gave us innumerable films चाहे वो अंदाज हो आन हो दाग, आजाद, मुगले आजम, गंगा जमना, रामो शाम, शक्ती, माशाल, करमा, one of my favorite films सौदागर, unfortunately उनका आज दिहान्त हो चुका है, he was last seen in 1998 film called as किला, may a soul rest in peace, आशा करते हैं उनका आपकी आत्मा को शांती दे, आप जहां भी हो, आपको जन्र दसी पता फर्माएं, Muhammad Yusuf Khan ji and Dilip Kumar ji, you will remain one of the biggest actors our Indian film industry has ever produced, iconically, the first Khan the Bollywood industry ever produced, Yusuf Khan a.k.a Dilip Kumar, rest in peace.